हेलो एवरीवन, आज हम लोग neoteny and paedogenesis के बारे में पढ़ेंगे। जब आज हम सुबह उठे तो हमने देखा कि हमारे एक प्यारे से सब्सक्राइबर सत्यम जी ने कमेंट किया था कि उनको हमारा वीडियो एंड हमारे जो नोट्स होते हैं बहुत ही अच्छे से समझ में आते हैं, और उन्होंने कहा था कि उनको neoteny and paedogenesis पे वीडियो चाहिए, इसलिए आज हम लोग neoteny and paedogenesis के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि neoteny and paedogenesis क्या होता है। तो देखिए, ये दोनों जो होते हैं neoteny and paedogenesis हेट्रोक्रोनी के अंतर्गत आते हैं, इसलिए सबसे पहले आप लोग हेट्रोक्रोनी को जान लीजिए कि हेट्रोक्रोनी क्या होता है। तो देखिए, ये जो होते हैं neoteny paedogenesis जो होते हैं ना, ये इनडायरेक्ट डेवलपमेंट जिस भी ऑर्गेनिज्म के अंदर होता है उन्हीं में कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसमें neoteny paedogenesis देखने को मिलेंगे। मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलेंगे जिसमें क्या हो रहा है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट क्या होता है, तो जब आप देखेंगे कि स्पर्म ओवा मिलता है तो क्या बनता है, जाइगोट। फर्टिलाइजेशन के फलस्वरूप क्या बना, जाइगोट बना। अब इस जाइगोट से यदि डायरेक्ट क्या होता है, एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है, तब तो ये क्या होता है, डायरेक्ट डेवलपमेंट है, क्योंकि डायरेक्ट एडल्ट बना है। लेकिन यही यदि इस जाइगोट से सबसे पहले बन रहा है लार्वा, उसके बाद यदि ये बन रहा है एडल्ट में, तो इस प्रकार के जो डेवलपमेंट होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट। तो neoteny and paedogenesis दोनों ही ऐसे ही ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलेंगे जिसमें कि क्या हो रहा है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है, मतलब जिसमें कि लार्वा स्टेज आप लोग को देखने को मिलेगा, उसी में आप neoteny and paedogenesis को भी देखेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले किसके बारे में देख लेते हैं, हेट्रोक्रोनी के बारे में देख लेते हैं, क्योंकि इसी के अंदर तो हमारे neoteny paedogenesis आ रहे हैं। तो हेट्रोक्रोनी क्या होता है, मतलब हेट्रोक्रोनी में आप देखेंगे तो यदि हमारा लार्वा से एडल्ट में बनते समय यदि इसमें क्या हो रहा है कि इसका रेट ऑफ डेवलपमेंट चेंज हो रहा है, रेट ऑफ डेवलपमेंट चेंज हो रहा है, इसका मतलब कि यदि लार्वा को एडल्ट में बनने में यदि साठ दिन का टाइम लगता है, ठीक है, क्योंकि एक नॉर्मल पीरियड तो होता ही है कि लार्वा कितने दिन में एडल्ट में कन्वर्ट होगा, तो मान लीजिए कि साठ दिन में इस लार्वा को एडल्ट बनना है, लेकिन ये साठ दिन में ही नहीं बन पाता है, नब्बे दिन लगा देता है या फिर हंड्रेड दिन लगा देता है एडल्ट बनने में, तो हम इसको क्या कहते हैं, हेट्रोक्रोनी कहते हैं। जब लार्वा का जो होता है रेट ऑफ डेवलपमेंट चेंज हो जाता है तो उसी को हम क्या कहते हैं, हेट्रोक्रोनी कहते हैं। सबसे पहले आप डेवलपमेंट के बारे में समझ लीजिए। यदि आप डेवलपमेंट को अच्छे से समझ लेंगे तो आप लोग को neoteny and paedogenesis को समझने में बहुत ही ज़्यादा आसानी रहेगी। तो देखिए डेवलपमेंट के बारे में, डेवलपमेंट आपका टू टाइप से हो सकता है, एक सोमैटिक डेवलपमेंट हो सकता है, सेकेंड हो सकता है सेक्सुअल डेवलपमेंट। सोमैटिक डेवलपमेंट में क्या होता है कि यदि आपके सोमैटिक बॉडी पार्ट का डेवलपमेंट हो, जैसे कि आपके लीवर का डेवलपमेंट हो जाए और आपके स्टोमच का डेवलपमेंट हो जाए, आपके फेफड़े का डेवलपमेंट हो जाए, आपके बॉडी का डेवलपमेंट हो, तो ये हमारे सोमैटिक बॉडी पार्ट आते हैं। ठीक है, सेक्सुअल डेवलपमेंट में आता है क्या कि आपके सेक्स ऑर्गन के डेवलपमेंट हो, जैसे कि आपके गोनेड्स हो गए, जिसमें कि आपका मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया। इस प्रकार यदि आपको गोनेड्स के डेवलपमेंट होते हैं तो वे किसमें आता है, सेक्सुअल डेवलपमेंट में आता है। तो अब आप देखिए neoteny के बारे में, तो neoteny के अंतर्गत आप क्या देखेंगे कि जो सोमैटिक डेवलपमेंट है ये क्या है, स्लो हो, ठीक है, मतलब आपके जो बॉडी पार्ट का डेवलपमेंट हो रहा है ये अच्छे से हो नहीं रहा है, आपका लीवर अच्छे से बन नहीं रहा है, फेफड़ा अच्छा से बन नहीं रहा है, ये अच्छे से बन नहीं पा रहा है क्योंकि इसका डेवलपमेंट बहुत ही ज़्यादा स्लो हो रहा है। लेकिन इसका सेक्सुअल डेवलपमेंट आप देख रहे हैं एकदम नॉर्मल है, नॉर्मल तरीके से सेक्स ऑर्गन्स जो है इसके बनते जा रहे हैं, लेकिन बॉडी का अन्य पार्ट तो बन ही नहीं रहा है, केवल व केवल सेक्स ऑर्गन्स वाले जो पार्ट है वही बन रहे हैं। तो इस प्रकार के जिस भी ऑर्गन्स में के लार्वा में आप लोग को ये देखने को मिलते हैं वे neoteny के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। यही आप ये जब किसमें देखेंगे, paedogenesis में देखेंगे तो उसमें आप लोग को क्या देखने को मिलेगा कि उसमें आपका सोमैटिक डेवलपमेंट क्या रहेगा, ये नॉर्मल रहेगा उसमें, ठीक है, इसे क्या रहेगा, नॉर्मल रहेगा। लेकिन उसमें आप सेक्सुअल डेवलपमेंट देखेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाता है। सिर्फ डिफरेंट इन दोनों में इतना ही है कि आप इसमें neoteny में देखेंगे तो इसमें आप सोमैटिक डेवलपमेंट क्या है, स्लो हो जा रहा है, जबकि paedogenesis में वो क्या रहता है, सोमैटिक डेवलपमेंट नॉर्मल रहेगा। सेक्सुअल डेवलपमेंट देखेंगे तो आपका neoteny में तो नॉर्मल देखने को मिल रहा है, लेकिन अब जब paedogenesis में देखेंगे तो आपको उसका सेक्सुअल डेवलपमेंट क्या रहेगा, फास्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यही अंतर होता है इसमें। अब इसके आप क्या देख लीजिए, डिफिनेशन को देख लीजिए। तो डिफिनेशन इसका क्या होता है कि retention of juvenile character. Juvenile characters का मतलब क्या होता है, लार्वा कैरेक्टर। रिटेंशन मतलब क्या रहता है, जारी रहता है या फिर रुका रहता है, ठीक है, बाई एडल्ट। मतलब कि क्या है कि जब हमारा ये लार्वा से क्या हो रहा है, लार्वा जब हमारा एडल्ट में कन्वर्ट हो जा रहा है तो एडल्ट बन रहा है, लेकिन फिर भी इसके अंदर आप लोग को क्या लार्वा के कैरेक्टर देखने को मिल रहे हैं। जुवेनाइल का मतलब होता है कि लार्वा ही है, ठीक है, जिसका नाम है जुवेनाइल। तो यदि आपको लार्वा का कैरेक्टर एडल्ट में देखने को मिल रहा है तो इस प्रकार के जो भी ऑर्गेनिज्म आते हैं वे हमारे neoteny के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अब इसका सेकेंड डिफिनेशन देख लीजिए neoteny का। तो इसका दूसरा डिफिनेशन देखिए, neoteny का ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें डिले हो जाता है, यानी टाइम लग जाता है, यानी देर से होता है फिजियोलॉजिकल डेवलपमेंट। यही क्यों डिले हो जा रहा है, क्योंकि आप लोग को हमने बताया कि इस जो neoteny होता है इसमें क्या, इस प्रोसेस में स्लो डाउन हो जाता है सोमैटिक डेवलपमेंट, क्योंकि सोमैटिक जो बॉडी पार्ट होते हैं वे उनका जो डेवलपमेंट होता है अच्छे से पहले से हो नहीं पाता क्योंकि बहुत ही स्लो डेवलपमेंट होता है। तो जब इनमें सोमैटिक बॉडी पार्ट का डेवलपमेंट स्लो होगा तो इसमें जो फिजियोलॉजिकल डेवलपमेंट हो वे भी तो स्लो ही होंगे, क्योंकि आप यदि खुद से देखिए तो यदि आपका जो एलिमेंट्री कैनाल है इसमें क्या होता है, फिजियोलॉजिकल क्या होते हैं, रिएक्शंस होते हैं, जैसे कि आपका भोजन पचने में बहुत सारे हार्मोन्स, बहुत सारे एंजाइम्स उसमें जाते हैं, तभी तो भोजन का आपका पाचन होता है। तो इसमें क्या हो रहा है कि यदि आपके क्या हो रहा है, फिजियोलॉजिकल सोमैटिक बॉडी का पार्ट हुआ ही नहीं, सोमैटिक बॉडी का डेवलपमेंट ही नहीं हुआ, तो फिजियोलॉजिकल डेवलपमेंट भी तो आपका क्या हो जाएगा कि डिले। इस प्रोसेस को जुवेनाइजेशन भी कहा जाता है।
क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें लार्वा स्टेज क्या है, आपके एडल्ट में भी आपको लार्वा का स्टेज देखने को मिल रहा है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, neoteny कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपका। इसमें देखिए आगे, इसमें देखिए तो इसमें बताया गया कि ड्यूरिंग मेटामॉर्फोसिस, मेटामॉर्फोसिस आप लोग समझे मेटामॉर्फोसिस क्या होता है। हमने आप लोग को इसमें बताया था ना कि क्या होता है कि लार्वा से क्या हमारा हो रहा है, लार्वा से हमारा ये चेंज हो रहा है एडल्ट में। तो एडल्ट में कैसे चेंज होता है, क्योंकि ये जो लार्वा होता है ना, इस लार्वा में क्या पाया जाता है, इस लार्वा में आप लोग मेटामॉर्फोसिस देखने को मिलेंगे। ठीक है, मतलब ये लार्वा धीरे धीरे अब चेंज होने लगता है एडल्ट में, तो इसमें बहुत सारे आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, उन्हीं चेंजेस को हम कहते हैं मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। ठीक है, तो ये इसमें जो मेटामॉर्फोसिस होता है, मतलब ये जो लार्वा होता है, लार्वा में जब आप चेंजेस देखते हैं तो उसमें क्या होता है, उस समय क्या होता है कि when the larva turn into adult, जब लार्वा हमारा एडल्ट में चेंज हो रहा होता है तो लार्वल कैरेक्टर रिमेन, तो भी हमारे उसमें क्या होता है, लार्वल कैरेक्टर रह ही जाता है। ठीक है, मतलब इसके एडल्ट में हमारे लार्वल कैरेक्टर रह जाता है। अब लार्वल कैरेक्टर में कौन कौन से कैरेक्टर आते हैं, जैसे गिल्स हो गया, टेल्स हो गए, गिल्स स्लिट्स हो गए, ये सब हमारे किसमें आते हैं, ये सभी हमारे लार्वा का कैरेक्टर्स है। तो ये एडल्ट जब बना तो एडल्ट में भी आपको ये कैरेक्टर्स देखने को मिल रहे हैं, जबकि मेटामॉर्फोसिस के दौरान ये कैरेक्टर सब अब हट जाने चाहिए, लेकिन अभी भी आपको ये देखने को मिल रहे हैं। तो ये सभी हमारे neoteny में ही आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब इसके आप एग्जाम्पल्स देख लीजिए। तो एग्जाम्पल्स में इसका एक्सोलोटल्स लार्वा, आप एम्बिस्टोमा, देखिए ये जो है ना, ये आपको दोनों में देखने को मिलेगा। एक्सोलोटल्स लार्वा जो होता है neoteny and paedogenesis दोनों में आप लोग को देखने को मिलेगा। ठीक है, और कुछ एम्फीबियंस होते हैं जिसमें कि आप लोग को क्या देखने को, neoteny देखने को मिलेगा, जैसे यूरोडेला हो गया, एनुरा हो गया, इन सभी में क्या आप लोग को देखने को मिलेगा, neoteny देखने को मिलेगा। एंड अब नेक्स्ट देख लीजिए paedogenesis के बारे में, इसको पढ़ लीजिए, उसके बाद हम आपको type of neoteny के बारे में बताएंगे, क्योंकि paedogenesis को भी आप देख लेंगे तो आप लोग को वो अच्छे से समझ में आएगा। देखिए paedogenesis क्या होगा, paedogenesis में हमने आप लोग को बताया था कि इसमें क्या होता है, सोमैटिक डेवलपमेंट तो नॉर्मल रहेगा, लेकिन सेक्सुअल डेवलपमेंट इसमें फास्ट हो जा रहा है, लेकिन बॉडी का डेवलपमेंट जो होना था वो तो सही तरीके से हो रहा है, एक टाइम पे हो रहा है कि भाई बीस दिन में यदि हमारे अभी स्टोमच को बनना है तो वो बीस दिन में बन रहा है, लेकिन तीस दिन में यदि हमारे क्या हो रहा है सेक्स ऑर्गन्स को बनना है तो इसको तीस, तीस दिन में बनना चाहिए, लेकिन ये क्या हो रहा है दस ही दिन में बन जा रहा है, आगे ही बन जा रहा है, मतलब बॉडी का हमारे विकास हुआ नहीं लेकिन सेक्स ऑर्गन्स का विकास हो गया। तो ये हमारे किस में आते हैं, paedogenesis के अंतर्गत आते हैं। यदि आप इसका डिफिनेशन देखना चाहें तो आप कह सकते हैं reproduction by a juvenile larva, juvenile larva ही होता है, हमने आप लोग को बताया कि जब लार्वा के द्वारा रिप्रोडक्शन होने लगता है, क्योंकि इसके बॉडी के पार्ट का तो अच्छे से विकास हुआ नहीं है, लेकिन ये लार्वा ही है, फिर भी इसमें क्या होता है रिप्रोडक्शन होने लगा, तो ये किस में आता है, हमारे paedogenesis के अंतर्गत ऐसे ऑर्गेनिज्म आते हैं।
सेकेंड डिफिनेशन को देख लीजिए। सेकेंड डिफिनेशन में बताया गया कि डेवलपमेंट ऑफ गोनेड्स, मतलब इसमें क्या है, गोनेड्स आप समझते हैं ना, male gonads and female gonads, जिसमें कि आपका ओवरी आता है, ये सब टेस्टिस आते हैं, ये सब किसमें आते हैं, गोनेड्स के अंतर्गत आते हैं। तो जो गोनेड्स का डेवलपमेंट है ये तो हो जा रहा है, और उसके बाद क्या हो रहा है कि ये नए वंश को भी प्रोड्यूस कर ले रहे हैं, ठीक है। जबकि अभी ये क्या है, ये अभी ये मी इमेच्योर ही हैं, ठीक है, अभी ये मेच्योर हुए नहीं, फिर भी ये क्या कर रहे हैं कि अपने नेक्स्ट जनरेशन को ला दे रहे हैं। तो ये हमारे किस में आता है, paedogenesis के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसका यदि आप एग्जाम्पल्स देखेंगे तो फेसियोला हिपेटिका इसका क्या है, एग्जाम्पल्स है। आगे देखिए, इसमें जो हमारे न्यू ऑर्गेनिज्म आ रहे हैं, इसमें जो भी न्यू ऑर्गेनिज्म आते हैं वे क्या होते हैं कि प्रोड्यूस होते हैं विदाउट फर्टिलाइजेशन, बिना फर्टिलाइजेशन के ही प्रोड्यूस हो जा रहे हैं, क्योंकि अभी तो ये मेच्योर नहीं है, फिर भी ये क्या कर रहे हैं कि अपना न्यू जनरेशन को ला रहे हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि फर्टिलाइजेशन होता ही नहीं है और उसी से ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस हो जा रहे हैं। तो इस प्रकार के जो फर्टिलाइजेशन, मतलब इस प्रकार से जो ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होते हैं उसको हम क्या कहते हैं, पार्थिनोजेनेसिस कहते हैं, आप लोग को पता होगा। तो इसके अंतर्गत जितने भी हमारे ऑर्गेनिज्म बनेंगे वे पार्थिनोजेनेसिस के फलस्वरूप ही बनते हैं। नेक्स्ट देखिए type of neoteny के बारे में कि neoteny के कितने टाइप्स होते हैं। तो आप देखेंगे तो फोर टाइप्स के आप लोग को neoteny देखने को मिलते हैं, जिसमें कि हमारा सबसे फर्स्ट होता है टोटल neoteny, ठीक है। टोटल neoteny में क्या होता है कि जब कोई लार्वा क्या होता है, लार्वा हमारा लार्वा कंडीशन में ही रह जाए, एडल्ट में न बदले, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं टोटल neoteny, ठीक है। जबकि लार्वा हमारा लार्वा में ही रहे, आप इसको क्या होता है कि जैसे आपको पता होगा कि लार्वा को क्या होता है कि लार्वा को एडल्ट में बनने के लिए क्या करना होता है, मेटामॉर्फोसिस करना होता है। और मेटामॉर्फोसिस कौन सा हार्मोन्स कराता है, तो जो थायरोक्सिन हार्मोन्स होता है वे क्या कराता है, इसका मेटामॉर्फोसिस कराता है, ठीक है। तो हम इसको बाहर से मेटामॉर्फोसिस करने के लिए थायरोक्सिन हार्मोन्स दे रहे हैं, फिर भी ये क्या कर रहा है कि लार्वा कंडीशन में ही, ये एडल्ट में नहीं जा रहा है। तो इस प्रकार के जो होते हैं ये हमारे आते हैं टोटल neoteny के अंतर्गत। सेकंड नंबर का देखिए, हमारा सेकंड नंबर है हमारा पार्शियल neoteny. पार्शियल neoteny क्या होता है कि जब फिजियोलॉजिकल चेंजेस की वजह से क्या हो जाए, मेटामॉर्फोसिस में हो जाए, क्या डिले हो जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं, पार्शियल neoteny कहते हैं, जिसमें कि हमारे एग्जाम्पल्स आते हैं बुफो उलेरिस एंड राना टेम्पोरिया, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा देखिए, नेक्स्ट है हमारा इंटरमीडिएट neoteny. इंटरमीडिएट neoteny क्या होता है कि जब larva become sexually functional and may metamorphosis into adult with the advent of favourable conditions. इसमें क्या बताया है इंटरमीडिएट में, इसमें बताया कि जब लार्वा सेक्सुअली क्या हो जाए, मेच्योर हो जाता है और क्या करने लगता है, रिप्रोडक्शन करने लगता है, लेकिन यदि इन्वायरमेंट के साथ इसमें क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस हो जाता है और ये क्या बन जाता है, एडल्ट में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। तो ये हमारा आता है इंटरमीडिएट में, ठीक है। मतलब कि ये तो हमारा सेक्सुअली मेच्योर हो गया है, अब ये क्या कर रहा है कि अपना नेक्स्ट जनरेशन को ला रहा है, लेकिन क्या हो जाए कि इन्वायरमेंट में कुछ ऐसे चेंज हो जाए, फेवरेबल कंडीशन इसके अनुसार आ जाए, तो ये क्या होता है कि पुनः अपने एडल्ट कंडीशन में आ जाता है। तो ये हमारा इंटरमीडिएट neoteny कहलाता है।
एग्जाम्पल्स देखिए, तो इसका एग्जाम्पल्स क्या है, axolotl larva, ठीक है, इसके अंतर्गत आता है। नेक्स्ट हमारा है आर्टिफिशियल neoteny. आर्टिफिशियल neoteny क्या होता है कि जब हम आर्टिफिशियल रूप से किसी को क्या करें कि उसको हम एडल्ट स्टेज में ना आने दें, ठीक है। तो इस प्रकार के neoteny में क्या होता है, the neoteny जिसमें कि प्रोड्यूस करते हैं इन द लेबोरेटरी में, इसको हम लेबोरेटरी में प्रोड्यूस किया जाता है बाय प्रिवेंशन मेटामॉर्फोसिस, ताकि हम इस प्रकार के ऐसे हार्मोन्स देते हैं उसको ताकि उसमें मेटामॉर्फोसिस न हो पाए और वो लार्वा कंडीशन में ही रहे, वो एडल्ट में कन्वर्ट न हो पाए। तो इस प्रकार को हम कहते हैं आर्टिफिशियल neoteny कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारा फैक्टर्स कॉजेज द neoteny. कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि क्या करते हैं, neoteny को क्या करते हैं, कॉज करते हैं। किसकी किसकी वजह से neoteny होता है, तो सबसे फर्स्ट है हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड या फिर थायराइड ग्लैंड की वजह से, क्योंकि हमने आप लोग को बताया कि लार्वा से जब हमारा क्या बनता है, एडल्ट में बनता है, तो इस लार्वा में होता है मेटामॉर्फोसिस, और इस मेटामॉर्फोसिस को करने के लिए कौन सा हार्मोन्स हमें चाहिए, इस मेटामॉर्फोसिस को करने के लिए हमें थायरोक्सिन नामक हार्मोन्स चाहिए होता है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि पिट्यूटरी ग्लैंड या फिर थायरोक्सिन हार्मोन्स अच्छे से नहीं निकल रहे, तो इसमें क्या होता है, देखिए हमने आप लोग को बताया कि पिट्यूटरी ग्लैंड कौन सा हार्मोन्स रिलीज करता है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स, जो कि थायराइड पे जाता है और थायराइड से थायरोक्सिन हार्मोन्स रिलीज करवाता है। अब क्या करें कि यदि पिट्यूटरी हार्मोन्स या तो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स को न रिलीज करे या फिर थायराइड ग्लैंड जो होता है वे थायरोक्सिन हार्मोन्स को न रिलीज करे, तो इसकी कमी हो जाएगी थायरोक्सिन हार्मोन्स की। जब इसकी कमी हो जाएगी तो क्या होगा कि मेटामॉर्फोसिस हमारा लो हो जाएगा या फिर होगा ही नहीं, ठीक है। तो पहला कंडीशन ये हो सकता है। सेकंड क्या है, सेकंड है हमारा लो टेम्परेचर। लो टेम्परेचर यानी जब टेम्परेचर की कमी होती है तब भी हमारा मेटामॉर्फोसिस क्या हो जाता है, कम हो जाता है। एंड थर्ड हमारा क्या है, लैक ऑफ आयोडीन, यानी आयोडीन की कमी होती है तब भी क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस लो हो जाता है। इसको आप यदि खुद से समझे तो आप समझ सकते हैं, क्योंकि आपको पता होगा कि जो थायराइड ग्लैंड हार्मोन्स रिलीज करता है तो थायराइड ग्लैंड को क्या चाहिए, थायराइड ग्लैंड जो होता है ना आयोडीन को लेता है, ठीक है, आयोडीन को लेता है थायराइड ग्लैंड और आयोडीन को ले करके क्या बनाता है, टी थ्री बनाता है एंड क्या बनाता है, टी फोर बनाता है थायरोक्सिन हार्मोन्स में, ठीक है। तो इसको आयोडीन की ज़रूरत होती है किसको, थायरो जो होता है थायराइड ग्लैंड, उसको भी आयोडीन की ज़रूरत है। जब आयोडीन है ही नहीं तब तो मेटामॉर्फोसिस कम होगा ही, क्योंकि थायरोक्सिन हार्मोन्स तो हमारा निकलेगा नहीं, ठीक है। एंड नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट है लो अवेलेबिलिटी ऑफ फूड, मतलब यदि जो फूड है वह सही मात्रा में ना हो, बहुत ही कम हो, तो भी हमारा मेटामॉर्फोसिस कम होता है। अगला हमारा क्या है, सेलाइन वाटर हाई, यदि सेलाइन वाटर बहुत ही ज़्यादा हो जाता है तो भी हमारा क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस या तो स्लो हो जाएगा या तो रुक जाएगा, ठीक है। हम आप लोग को कि neoteny and paedogenesis में हमने आप लोग को क्या क्या बताया है, यदि आप लोग को इसमें कंफ्यूजन हुआ होगा तो वो दूर हो सके। तो देखिए neoteny में क्या हमने बताया कि इसका जो सोमैटिक डेवलपमेंट होता है वो स्लो हो जाता है, ठीक है, और सेक्सुअल डेवलपमेंट जो होता है वे नॉर्मल ही रहता है। यही यदि आप paedogenesis में देखेंगे तो paedogenesis में हमने आप लोग को बताया कि जो सोमैटिक डेवलपमेंट होता है वे नॉर्मल रहता है, जबकि आपको सेक्सुअल डेवलपमेंट देखेंगे तो वे क्या हो जाता है, फास्ट हो जाता है, ठीक है। ये इसमें डिफरेंट आप लोग को देखने को मिल जाएगा। अब हमने आप लोग को बताया कि इसमें कौन कौन से जो होते हैं कि फैक्टर्स होते हैं जो कि क्या करते हैं कि ये कॉज करते हैं, किसके किसकी वजह से होता है। तो हमने आप लोग को बताया था कि इसमें क्या होता है, या तो हमारा जो पिट्यूटरी ग्लैंड है ये हार्मोन्स कम सिक्रेट करे, क्योंकि पिट्यूटरी ग्लैंड क्या करता है, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स को कर रहा है सिक्रेट, तो या तो ये कम करे, तो ये कम करेगा तो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स कम हो जाएगा, जिससे थायराइड ग्लैंड जो होती है ये भी हो सकता है, ये भी हार्मोन्स को क्या करे कि थायरोक्सिन हार्मोन्स को कम सेक्रेट करे। अब यदि थायरोक्सिन हार्मोन्स क्या होता है कि कम सेक्रेट होगा तो क्या होता है कि हमारा जो neoteny होता है ये देखने को मिलेगा, क्योंकि थायरोक्सिन हार्मोन्स जो होता है यही क्या करवाता है, मेटामॉर्फोसिस करवाता है, और थायरोक्सिन हार्मोन्स की कमी हो गई तो मेटामॉर्फोसिस में भी क्या हो जाएगी, कमी आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। और हमने अगला बताया था आप लोग को टेम्परेचर कम हो जाए उसकी वजह से, आयोडीन यदि कम हो जाएगा तो आयोडीन की वजह से भी क्या आप लोग को मेटामॉर्फोसिस कम देखने को मिलेगा, क्योंकि मेटामॉर्फोसिस होगा नहीं यदि, तो मेटामॉर्फोसिस नहीं होगा तो हमारा एडल्ट में लार्वा क्या है, एडल्ट में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, और लार्वा यदि एडल्ट में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा तो आप लोग को neoteny देखने को मिलेगा ही, क्योंकि neoteny में यही तो है कि हमारा एडल्ट में भी आप लोग को क्या देखने को मिलेगा, लार्वा का कंडीशन देखने को मिलेगा, मतलब लार्वा कंप्लीटली एडल्ट में कन्वर्ट नहीं हो पाता है, ठीक है। तो यदि आप लोग को ये वीडियो समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जिस भी टॉपिक से आप लोग को वीडियो चाहिए आप लोग कमेंट बॉक्स में उसको कमेंट कर दीजिएगा।